राधे राधे श्री हरिदास। छठी पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी भक्तों को। तो आज मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ आप लोगों को कि हम लोग छठी पूजन किस प्रकार से करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि छठी पूजन हमेशा ना शाम के वक्त किया जाता है, मतलब दिन ढलने से पहले और दोपहर के बाद में। तो आज सारा दिन फिर इसी की तैयारी में लगे रहना होता है सभी भक्तों को। तो भाई लाला को मैं थोड़ी देर के लिए फिर भी डे टाइम में शयन में भेजती हूँ, थोड़ा सा विश्राम ज़रूर कराती हूँ। और विश्राम कराने से पहले जैसे कि आपको पता है कि मैं सारा आभूषण वगैरह लाला के एक तरफ उतार के रख देती हूँ ताकि उन्हें किसी प्रकार की उलझन ना हो। तो यहाँ पे मैंने दोपहर के बाद ही, मतलब करीब चार बजे के करीब ही मैंने सारा जो भोग था वो तैयार कर लिया था और सारी पूजा की जो थाली वगैरह सब मैंने तैयार कर ली थी ताकि मुझे पूजा में किसी प्रकार की कोई उलझन ना हो। और हमारे यहाँ पे जो छठी पूजन होता है वो कढ़ी चावल, फुलके और मिठाई से होता है। छठी पूजन पे हम लोगों को लाला के लिए लाने होते हैं नए वस्त्र, आभूषण और नया बिस्तर। ये सब अपनी अपनी क्षमता के अनुसार होता है, जो जितना कर पाए उतना कर लीजिए। ऐसा कुछ बाधा नहीं, बाध्य नहीं होता कि भाई आपको ये सब करना ही है। जितना आपकी कैपेसिटी है उसके अकॉर्डिंग आप ये सब कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बेड पे से लाला को बिठा के उठा के लाई हूँ और बिठा दिया है यहाँ सिंहासन में। लाला का जो सिंहासन है वो फूलों से एकदम सजा हुआ है, तो लाला भी फूल है हमारा और फूलों के बीच में ही बैठा हुआ है। तो ये मैंने लाला को स्नान कराने के लिए जो छठी का स्नान होता है, कहते हैं ना छठी का दूध याद दिला दिया, तो <laughs> ये तीन बार डुबकी लगवाई जाती है सवा लीटर गाय के दूध में। गाय का दूध अगर ना हो तो आप कोई और दूध भी ले सकते हैं, बट मेरे पास अवेलेबल था गाय का दूध, तो मैंने वही में लाला को तीन डुबकियाँ लगवा दी हैं। प्लेन जो पानी होता है उससे मैंने स्नान भी करा दिया है। अगर आप चाहें तो आप पंचामृत से भी स्नान करा सकते हैं। तो ये मैं लाला को दो प्रकार के इत्र लगाती हूँ, रोल ऑन वाला और एक स्प्रे वाला। तो जब बॉडी में पहुँचती हूँ तब तो मैं रोल ऑन वाला लगाती हूँ इत्र लाला को, और जब कपड़े पहन लेते हैं लाला, पोशाक पहन लेते हैं, उसके बाद मैं फिर ये वाला इत्र लगाती हूँ, स्प्रे वाला। तो आज मैं लाला को ना काजल भी डब्बी वाला यूज़ करूँगी। ये लैक्मे का काजल है और छठी पूजन पे मैं यही काजल यूज़ करती हूँ। वैसे नॉर्मली डेज़ में मैं लाला को जो काजल यूज़ करती हूँ वो लैक्मे का पेंसिल काजल होता है और लैक्मे का ही आईलाइनर होता है जो यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने लाला को जो नया बिस्तर था वो गद्दी पूरी लाला की सजा दी है और अब आराम से इनको हम मैंने विराजित कर दिया है सिंहासन में और लगा दिया है मुकुट, ले लिए है लाला की बलैया कि लाला को किसी की नज़र ना लग जाए। और अभी कर लेते हैं छठी पूजन। छठी पूजन बहुत ही सिंपल तरीके से होता है कि भाई हम लोगों को चंदन का टीका लाला को लगाना होता है। सबसे पहले हमें दूब घास से छींटे लगाने पड़ते हैं। उसके बाद में अगर दूब घास नहीं है तो आप लिटिल फिंगर जो होती है उसके बराबर वाली फिंगर से भी छींटे लगा सकते हैं। फिर चंदन का टीका, रोली और अक्षत से फिर छठी का पूजन किया जाता है। तो पूजन हो गया हमारा। उसके बाद में हम लोगों ने लाला को भोग लगा दिया है। वैसे मैं यहाँ पे पंजीरियाँ बनाती हूँ, लेकिन आज मेरे पास में पंजीरियों के सामान की थोड़ी कमी थी, तो मैंने क्या किया कि मावा मेरे पास रखा हुआ था, मैंने बूरा और मावा के पेड़े बना लिए। लाला को तो वैसे ही पेड़े बहुत पसंद है <laughs> तो मैंने पेड़े बना दिए। और ये देखिए, ये वो स्थान है जहाँ पे लाला विराजित हैं। कैसा लग रहा है उनका ये स्थान जहाँ पे लाली लाला की की है छठी पूजन हमने। तो I think आप लोगों को पसंद ही आएगा, क्योंकि जहाँ पे लाला है वो स्थान तो जन्नत से ज़्यादा लगता ही नहीं है। सच बोल रही हूँ ना मैं, कमेंट करके ज़रूर बताना। तो भाई छठी पूजन कर लिया है हम लोगों ने, और अब मैं कर रही हूँ यहाँ पे शाम की पूजा। शाम की पूजा के वक्त फिर मैं लाला को यहाँ पे जो उनके तोहफे होते हैं ना, वो लेके आती, छोटे छोटे बैट वगैरह, इस तरीके की पियानो वगैरह, मतलब छोटे छोटे से हम ये सब ला के देते हैं, क्योंकि छोटा बालक है घर में। देखो होता है ना, जब छोटा बच्चा बॉर्न होता है तो नए तोहफे भी आते हैं उसके लिए, नए कपड़े आते हैं, सारी चीज़ें नई आती हैं। तो वैस, वैसे ही हम लोग कन्हैया की बॉर्न पे भी करते हैं और उनके हर पूजन में भी करते हैं उसी प्रकार से। तो चलो, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। रात को लाला की नज़र उतारना बिल्कुल मत भूलना, छठी पूजन में शामिल है नज़र उतारना। राधे राधे, गुड नाइट, श्री हरिदास।